दोस्तों, आज हमारे पास रिपेयरिंग के लिए ये इंडक्शन आया है। हालांकि ये इंडक्शन पहले भी कहीं रिपेयर हो चुका है, क्योंकि इसका जो ओरिजिनल ये जो डिस्प्ले है उसकी जगह पे ये चाइनीज डिस्प्ले, इंपोर्टेड डिस्प्ले लगाया हुआ है। होता क्या है कि कई बार पीसीबी रिपेयर नहीं हो पाती है, उस केस में इलेक्ट्रीशियन या हम लोग कोई भी इसके पूरे जो पीसीबी के साथ में ये डिस्प्ले मार्केट में मिल जाता है, चाइनीज ये आपका सेट है, इसको हम पूरे को रिप्लेस कर देते हैं जिसके साथ ये डिस्प्ले भी आती है। लेकिन शायद उसके बाद भी ये खराब हुआ होगा, जिसकी वजह से हमारे पास ये रिपीट होके आया है। सबसे पहले हमने इसको यहाँ पे एसी इनपुट से कनेक्ट कर दिया है। एसी इनपुट हमने 200 के आसपास इस पे कनेक्ट की, लेकिन कोई भी बजर साउंड, कोई भी डिस्प्ले यहाँ पे ये शो नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये इंडक्शन जो है यहाँ पे ऑन ही नहीं हो पा रहा है। इसके कई कारण हो सकते हैं, उनको हम यहाँ पे समझेंगे। सबसे पहले मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, इसके एनक्लोजर को, पीसीबी को बाहर निकाल लेते हैं, फिर इसको रिपेयर करने की कोशिश करते हैं। पीसीबी को हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है। हमारी पीसीबी ऑन हुई या नहीं हुई वो हमें पता लगेगा। फैन थोड़ा सा रोटेट होगा, बजर साउंड आएगी और डिस्प्ले आपका ऑन हो जाएगा। यहाँ पे ना तो बजर साउंड आई है, ना डिस्प्ले ऑन हुआ है, ना ही फैन यहाँ पे रोटेट हुआ है, घुमा है। इसका मतलब पीसीबी हमारी ऑन नहीं हुई है। ऐसी कंडीशन में सबसे पहले मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पे कर लें और इसके एसी फ्यूज जो होता है उसको चेक करें। फ्यूज यहाँ पे ठीक है। फ्यूज ठीक होने का मतलब क्या है दोस्तों, इसका आईजीबीटी और इसका जो रेक्टिफायर है यानी कि इसके पावर डिवाइसेज हैं वो बिल्कुल ठीक हैं। फ्यूज अगर ओपन हो जाता है तो ये आपके पावर डिवाइसेज खराब होते हैं। नॉर्मली आपका आईजीबीटी कुछ परसेंट में आपका रेक्टिफायर भी शॉर्ट हो जाता है। अगर ये आईजीबीटी या रेक्टिफायर शॉर्ट हो जाता है उस केस में आपका फ्यूज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्योंकि फ्यूज हमारा ठीक है तो ये आपके पावर डिवाइसेज भी आपके ठीक हैं, क्योंकि पावर डिवाइसेज खराब होने की कंडीशन में फ्यूज आपका ओपन होगा ही होगा, वो आपका ओके नहीं मिल सकता। अब उसके बाद हमें क्या चेक करना है, सबसे पहले हमें चेक करना है क्योंकि ये जो कंट्रोलर होता है या इसकी जो सप्लाई होती है उसके लिए यहाँ पे एक रेगुलेटर लगाया होता है। जैसे हमारा एल एम अठहत्तर जीरो पाँच होता है उसी तरीके से ये छोटा सा यहाँ पे सेवन एट जीरो फाइव यहाँ पे ये यहाँ पे लगा होता है। ये देखिए यहाँ पे मैं कोशिश करूंगा कि इसकी इमेज यहाँ पे लगा दूं, seven eight L zero five ऐसे कुछ इसका नंबर होता है। हम यहाँ पे क्लियर देख लेते हैं। ये देखिए, तो इसकी पहली जो लेग होती है वो आउटपुट होती है, बीच वाली ग्राउंड होती है, तीसरी वाली इनपुट होती है। बीच वाली पे नेगेटिव लगाएं और पहली पिन पे चेक करें तो आपको यहाँ पे पांच वोल्ट मिलेगी। तीसरी पिन पे चेक करेंगे तो इनपुट जो भी नौ दस वोल्ट या ग्यारह वोल्ट आएगी वो आपकी मिलेगी।
दोस्तों, वोल्टेज चेक करने से पहले मैं एक थंब रूल, एक आपका जो एक्सपीरियंस के हिसाब से है वो भी मैं आपका पॉइंट यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। हम इसको अगर इंडक्शन को इसी कंडीशन में, डेड कंडीशन में ही यहाँ पे अगर हम कुछ देर के लिए ऑन करेंगे तो यहाँ पे इसका जो एसएमपीएस का सर्किट है, जो पावर सप्लाई का जो सर्किट है, इसमें कुछ कंपोनेंट आपके हीट होने लगेंगे जो खराब हैं। नॉर्मली आपकी जो ये आपकी जो आईसी है जो कि आपका इसको स्विचिंग प्रोवाइड करवाती है, ये भी आपकी गर्म हो सकती है, इसके आसपास के और कंपोनेंट भी गर्म हो सकते हैं। दो मिनट भी अगर आप इसको लगा के और इसको बंद करके फिर अगर आप चेक करेंगे तो आपको पता लगेगा कि कौन से कंपोनेंट यहाँ पे गर्म है। नॉर्मली वो आपके खराब हो सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे आपको बताऊं, ये आईसी थोड़ी सी हीट है यहाँ पे, थोड़ी क्या ज़्यादा हीट है। उसके बाद कोई अगर पीएफ वगैरह हीट है वो भी आपको पता लग जाएगा। पीएफ वगैरह हीट नहीं है, कैपेसिटर भी हीट नहीं है। ये जो ड्राइवर है ये भी हीट है। अब यहाँ पे एक पॉइंट और नोट करने का है, अगर आपकी अकेले ये आपकी आईसी गर्म है और बाकी कंपोनेंट गर्म नहीं है तो ये आईसी आपकी खराब है। अगर इस आईसी के साथ में आगे कोई पीएफ या कोई ड्राइवर, ये जो आपका ट्रांसफार्मर है ये गर्म है, तो इसका मतलब ये आईसी ठीक हो सकती है, क्योंकि आगे ये ड्राइवर में प्रॉब्लम है या पीएफ में प्रॉब्लम है या किसी डायोड में या किसी ट्रांजिस्टर में प्रॉब्लम है, तो उसकी वजह से ये ड्राइवर आईसी से वो करंट यहाँ पे जा रहा है, जिसकी वजह से ये भी गर्म हो रही है। अकेले ये गर्म है तो ये आईसी खराब है, साथ में और भी कोई चीज गर्म है तो ये आईसी ठीक भी हो सकती है, क्योंकि उसके शॉर्ट होने से, उसके खराब होने से इस आईसी पे लोड पड़ता है, जिसकी वजह से ये आईसी भी गर्म हो जाती है। जैसे कि हमारे केस में है, ये आईसी भी गर्म हो रही है और ये आपका ड्राइवर भी यहाँ पे गर्म हो रहा है। इसका मतलब हो सकता है कि इस ड्राइवर की वजह से वो आईसी गर्म हो रही हो, आईसी ठीक भी हो सकती है। अब यहाँ पे एक दो कंपोनेंट और हम चेक कर सकते हैं, क्योंकि ड्राइवर भी नॉर्मली गर्म होता नहीं है, ड्राइवर भी तभी गर्म होता है जब इसके आउटपुट पे कोई कंपोनेंट शॉर्ट हो। ड्राइवर के बाद का कोई कंपोनेंट अगर शॉर्ट होगा तो ये ड्राइवर जो है आपका गर्म होने लगेगा। यहाँ पे मैं आपको चेक करके बता देता हूँ। मल्टीमीटर को कर लेते हैं, इसके आसपास देखिए जिनर भी खराब हो सकता है। यहाँ से जो स्विचिंग करने के बाद, जो स्विच, स्विचिंग करने के बाद जो आउटपुट निकलती है वो एसी फॉर्म में ही कही जाएगी। उसके बाद ये डायोड लगाया जाता है, एफ आर एक सौ सात हाई फ्रीक्वेंसी का ये रेक्टिफायर डायोड है, क्योंकि वेरी हाई फ्रीक्वेंसी पे इसकी स्विचिंग होती है, ये आईसी स्विचिंग कराती है। तो ये डायोड लगा होता है। उसके बाद इस डायोड के बाद जो डीसी बन जाती है उस पर ये 18 वोल्ट का जिनर लगाया जाता है और उसके बैक टू बैक में ये 4148। मैं आपको डायोड मोड पे इसको कर लेते हैं देखिए, और इसको चेक करते हैं। यहाँ पे पॉइंट सिक्स ये जिनर डायोड ठीक है, पॉइंट फाइव ये फोर वन फोर एट भी ठीक है, एफ आर एक सौ सात। दोस्तों यहाँ पे ये एफ आर एक सौ सात ये शॉर्ट है, हम इसको कंफर्म भी करेंगे, एक तरफ से निकाल लेंगे या पूरा ही बाहर निकाल लेंगे। हो सकता है कि इसकी वजह से इसके बाहर कोई कैपेसिटर शॉर्ट हो, इसलिए हम इसको सबसे पहले निकाल लेंगे, इसको चेक करेंगे, उसके बाद ही हम यहाँ पे डिसीजन लेंगे। ये डायोड ठीक है, जिनर ठीक है, और ये आपका एफ आर एक सौ सात जो कि इस यहाँ से स्विचिंग होने के बाद जो एसी निकलती है स्टेप डाउन होके, स्टेप डाउन होके जो एसी निकलती है उसको ये रेक्टिफाई करता है और उसके बाद जिनर जो है उसको 18 वोल्ट पे रेगुलेट करता है। यहाँ पे हो सकता है कि 20-22 वोल्ट निकले, लेकिन जिनर लगा दिया तो वो उसको 19 या 18 वोल्ट के आसपास, 18 साढ़े अठारह इतने वोल्ट पे वो उसको रेगुलेट कर देगा। तो ये रेगुलेटर जो जिनर डायोड है ये भी ठीक है, ये फोर वन फोर एट ठीक है। ये जो आपका डायोड है रेक्टिफायर डायोड है, हाई फ्रीक्वेंसी का है एफ आर एक सौ सात, इसकी जगह पे आपको हाई फ्रीक्वेंसी का ही लगाना है, 4007 नहीं लगाना है, वो जल्दी खराब हो जाएगा क्योंकि वेरी हाई फ्रीक्वेंसी पे इसकी स्विचिंग होती है। तो ये जो फ्रीक्वेंसी है वो मैटर करती है। यहाँ पे इसको निकालते हैं, चेक करते हैं, हो सकता है कि अपना काम यहाँ पे बन जाए, क्योंकि अगर ये डायोड शॉर्ट होगा तो डायोड शॉर्ट होने से आपका यहाँ पे रेक्टिफाई नहीं हो पाएगा और आगे जो है लोड आपका डीसी बढ़ने की बजाय वो एसी ही आगे जाएगी और वो जो है लोड आपका सारा इस पे गिरेगा, क्योंकि आगे शॉर्टिंग है तो लोड इस पे गिरेगा, ये हीट होगा, ये हीट होगा तो क्योंकि इसके एक लेग को ये जो है आपकी जो आईसी है, ये स्विचिंग आईसी है, ये उसको ऑन ऑफ ऑन ऑफ करती है, तो इसका लोड इस पे गिरेगा तो ये भी गर्म होगी। हो सकता है कि हमारे सारे कंपोनेंट ठीक हो और ये सिर्फ अकेला डायोड ही खराब हो, क्योंकि ऐसे मेरे पास पहले भी केस आ चुके हैं। चेक करते हैं और इसको आगे बढ़ते हैं। इस डायोड को बाहर निकाल के चेक करने से पहले मैं वोल्टेज का भी यहाँ पे बता देता हूँ कि वोल्टेज आपको कैसे चेक करनी है। ऑन मैं कर देता हूँ, नेगेटिव की जगह पे नेगेटिव लगाएंगे, यहाँ पे नेगेटिव से आया है ये रेजिस्टेंस तो यहाँ पे नेगेटिव ले लेता हूँ और यहाँ पे चेक करेंगे। इसका जो एनोड है वो आपका स्विचिंग के जो ट्रांसफार्मर है उसकी तरफ जुड़ा होता है, यानी कि यहाँ पे हाई फ्रीक्वेंसी की एसी रहती है तो यहाँ पे ये डीसी दिखाएगा नहीं, एसी भी आपका कुछ मीटर ही इसको चेक कर पाएंगे, लेकिन इसके कैथोड की साइड में ये डीसी निकालता है तो डीसी पे करके चेक करेंगे तो यहाँ पे वोल्टेज मिलनी चाहिए, जितनी भी आएगी 18, 20, 22 जो भी वोल्टेज आएगी, अगर जिनर लगा है तो 18 वोल्ट के आसपास ही आनी चाहिए, तो वो आनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रही है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रही, तो ये या तो स्विचिंग में प्रॉब्लम है, ये अपने केस में तो यहाँ पे डायोड ही खराब है, तो इसको निकाल के चेक कर लेते हैं। यहाँ पे वोल्टेज आपकी नहीं आ रही है, इस डायोड को निकालते हैं, चेक करते हैं। डायोड को एक तरफ से हमने ओपन कर लिया है, मल्टीमीटर को डायोड मोड पे रखेंगे, कैथोड पे नेगेटिव और एनोड पे रेड यानी कि पॉजिटिव।
लेकिन अगर डायोड शॉर्ट होता है तो वो दोनों तरफ से ही जीरो जीरो दिखाएगा। ओपन करने के बाद भी, सर्किट से बाहर निकालने के बाद भी दोस्तों ये आपका जीरो जीरो दो दिखा रहा है, यानी कि ये डायोड शॉर्ट है। अब हमारे को कोई डाउट नहीं है। उल्टा भी करके देखेंगे तो ये भी जीरो जीरो दिखाएगा। अब हमारे को कोई भी डाउट नहीं है कि ये आपका डायोड जो है आपका यहाँ पे देखिए जीरो जीरो दो, ये डायोड ही खराब है, ये शॉर्ट है। एफ आर एक सौ सात इसका नंबर है, इसको हम यहाँ पे लगा देते हैं। अगर एफ आर एक सौ सात नहीं है तो एम बी आर एक सौ साठ भी लगा सकते हैं, जो अपना इन्वर्टर में साइन वेव में यूज कर सकते हैं। यानी कि हमें लगाना हाई फ्रिक्वेंसी डायोड ही है। मेरे पास एफ आर एक सौ सात है, मैं यहाँ पे चेंज करता हूँ, उसके बाद आगे चेक करते हैं। ये डायोड हमने यहाँ पे रिप्लेस कर दिया है, चेंज कर दिया है। डायोड मोड पे करके मैं इसको चेक करवा देता हूँ आपको। नेगेटिव पे, कैथोड पे ब्लैक और एनोड पे रेड, पॉइंट फोर नाइन टू। पहले वो पॉइंट जीरो जीरो टू दिखा रहा था, वो शॉर्ट था, अब ये ठीक है। वोल्टेज भी मैं चेक करवा देता हूँ, मल्टीमीटर को कर लेते हैं डीसी पे। अब देखिए बजर साउंड भी यहाँ पे आई है, क्योंकि फैन हमने कनेक्ट नहीं किया तो फैन यहाँ पे रोटेट नहीं हुआ है, लेकिन बजर साउंड यहाँ पे आ गई है, यानी कि सर्किट तो ऑन हो गया है। वोल्टेज देखिए, ये आपका एनोड साइड में ये शो नहीं कर रहा है, कैथोड साइड में 19.4, क्योंकि जिन्नर 18 वोल्ट का लगा है तो उसमें इतनी वेरिएशन कभी आती है, मैंने कई बार महसूस किया है, अगर ज़्यादा वोल्टेज हो तो वो 18 वोल्ट से ज़्यादा भी शो करता है। तो यहाँ पे कैथोड पे 19.47 डीसी वोल्टेज आ गई है, यानी कि अब हमारा ये एसएमपीएस ऑन हो गया है। एक बार मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि बजर साउंड भी आती है, फैन भी ऑपरेट होता है और साथ में डिस्प्ले भी आ जाता है। बजर साउंड भी आप महसूस करें, सुन सकते हैं। फैन भी यहाँ पे कोशिश करेंगे कि आपको दिखाने की। ये देखिए फैन रोटेट हो गया है, बजर साउंड आई है और डिस्प्ले भी चल गया होगा, वो बैक साइड में है, वो हम इसको चेक करते वक्त आपको दिखा देंगे। इंडक्शन को हमने अच्छे तरीके से यहाँ पे असेंबल कर दिया है, उसके जितने भी पीसीबी है, ये बाहर का डिस्प्ले अच्छे तरीके से लगा दिया है। ऑन करके यहाँ पे देखते हैं, बजर साउंड भी आई है, फैन हमने देख लिया था, डिस्प्ले भी ऑन हो गया है, एलईडी यहाँ पे स्क्रॉल कर रही है, इस तरह का सॉफ्टवेयर है। ऑन करते हैं, ये ऑन हो गया है। साथ में ये देखिए, ये यहाँ पे इंडक्शन हमारा चालू हो गया है और ये यहाँ पे हीट भी होने लगा है। हमने यहाँ पे इसको रिपेयर कर लिया है। इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके सभी वीडियोस को देख सकते हैं, जिसमें आपका जितने भी होम अप्लायंसेज हैं, जैसे इंडक्शन है, इन्वर्टर है, स्टेबलाइजर है, एसएमपीएस है, पावर सप्लाई आपका, और आपका जितने भी LED, flood light, street light, adapter हैं, सभी तरह के जो अप्लायंसेज हैं, इंस्ट्रूमेंट हैं, उनकी रिपेयरिंग की वीडियोस हमने अलग अलग प्लेलिस्ट में अपलोड की हैं, उन सभी को आप जाकर देख सकते हैं। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। Thank you दोस्तों।